तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। सबसे ऊपर की ओर फ्रेंड आपको दिख रहा होगा क्या, बेसिक इन्फॉर्मेशन। उससे पहले हम लोग ये बात कर लेते हैं कि ये
फ्रेंड, अगर आप अपना credit card ICICI bank account के साथ लिंक करना चाहते हो तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको कौन सा फॉर्म फिल करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, कंप्लीट प्रोसेस क्या है। आज की वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरे आपसे एक छोटी सी गुजारिश है फ्रेंड, आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, आपको शुरू से लेकर एंड तक पूरी देखना है, तब जाके आपको कंप्लीट प्रोसेस समझ में आने वाली है। और फ्रेंड, आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं लिंक के रिगार्डिंग, अगर आप अपना credit card लिंक करना चाहते हो प्रॉपर वे में, लेकिन ऑनलाइन तरीके से आपको कोई इशू आ रहा है, कोई टेक्निकल ग्लिच आपके साथ हो जा रहा है, तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप ऑफलाइन तरीके से फॉर्म फिल करके कैसे अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मेरे आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना फ्रेंड, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट बैंक के रिगार्डिंग मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड अगर आप अपने ICICI bank account को अपने credit card के साथ लिंक करना चाहते हो तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप एक कंप्लीट प्रोसेस कैसे कर सकते हो, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, कितने समय में आपका credit card लिंक हो जाएगा आपके पर्टिकुलर अकाउंट के साथ। तो आज की वीडियो में फ्रेंड मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरे आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, आप लोग चुपके से वीडियो देख लेते हो किंतु चैनल को सपोर्ट नहीं कर रहे, जबकि सपोर्ट करने का कोई पैसा नहीं लगता है। आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है फ्रेंड और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि बैंक के रिगार्डिंग जितनी भी इन्फॉर्मेशन होती है, जितने भी इशूज़ होते हैं, मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूं। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। सबसे ऊपर की ओर फ्रेंड आपको दिख रहा होगा क्या, बेसिक इन्फॉर्मेशन। उससे पहले हम लोग ये बात कर लेते हैं कि ये फॉर्म आपको कहां से मिलने वाला है। फ्रेंड इस पर्टिकुलर फॉर्म को आप अपनी बैंक ब्रांच से भी ले सकते हो और आप चाहो तो गूगल क्रोम ब्राउजर से भी डाउनलोड कर सकते हो। चलिए अब बात करते हैं इस फॉर्म को फिल कैसे करना है। सबसे ऊपर की ओर आपको दिख रहा होगा क्या, basic information. Friend basic information में सबसे ऊपर दिख रहा होगा क्या, डेट। यहाँ पर डेट आपको उसी दिन की फिल करनी है जिस दिन ये फॉर्म आप अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो। मैं आपको बता दे रहा हूँ, आपको डेट पहले से नहीं फिल करनी है फ्रेंड। जब आप ये फॉर्म अपने बैंक ब्रांच में सबमिट करने लगो तभी जाके आपको यहाँ पर डेट फिल करनी है। उसके जस्ट लेफ्ट में आता है क्या फ्रेंड, द ब्रांच मैनेजर. तो ब्रांच का नेम फ्रेंड आपको यहाँ पे लिख देना है। देखिए हर एक ब्रांच का लोकल एड्रेस ही उस पर्टिकुलर ब्रांच का नेम होता है। तो यहाँ पे आपकी पासबुक में दिया गया होगा आपको उस पर्टिकुलर ब्रांच का एड्रेस क्या है, यानी कि नेम क्या है, यहाँ पे आपको फिल कर देना है। उसके नीचे आता है क्या, customer name as in bank account. यहाँ पे आपका नेम क्या है, आपका बैंक अकाउंट किस नाम से खुला हुआ है, उस पर्टिकुलर नाम को आपको यहाँ पे फिल कर देना है। जस्ट बगल में आता है account number. Friend account number आपकी पासबुक में दिया गया, वो सीधी सी बात है, यहाँ पे आपको फिल कर देना है, बहुत अच्छे से करना है, सोच समझ के करना है। और हाँ, एक दो बार चेक जरूर कर लेना है जब भी आप फिल कर दो, गलत आपको कुछ भी नहीं करना है। उसके बाद नीचे की ओर आता है क्या friend, ATM debit card number. अगर आप एटीएम का इस्तेमाल करते हो icici bank account के, तो फ्रेंड आपको यहाँ पे उसका नंबर लिख देना उस पर्टिकुलर एटीएम कार्ड का। अगर आप एटीएम का इस्तेमाल नहीं करते हो तो इस पोर्शन को आपको खाली छोड़ देना है। उसके बाद जस्ट नीचे आते हैं क्या, account number, sorry mobile number. Friend mobile number आपको यहाँ पे दिया गया है, मैं आपको बता रहा हूँ आपकी पासबुक में दिया गया होगा, या फिर कह सकते हैं कि आपके अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर लगा हुआ है, जिस पर एसएमएस आते हैं, जिस पर ओटीपी आते हैं, मोबाइल के मोबाइल पर आपके नोटिफिकेशन आते हैं बैंक के रिगार्डिंग, वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे फिल करना है।
कोई और मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे फिल नहीं करना है, मैं आपको बता रहा हूँ, अदरवाइज आप ये फॉर्म गलत कर दोगे। उसके जस्ट बगल में आता है क्या फ्रेंड, टेलीफोन नंबर। आपने अगर लैंडलाइन नंबर भी अपने अकाउंट में लगा के रखा है फ्रेंड तो वो भी आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है यूजुअल वे में। उसके बाद आता है फ्रेंड क्या, नीचे की ओर मेल आईडी, ईमेल आईडी, वही जीमेल अकाउंट हर कोई जीमेल डॉट कॉम वाला मेल आईडी इस्तेमाल करता है फ्रेंड, वही मेल आईडी आपको यहाँ पे लिख देनी है। और यूजुअल सी बात है, अधिकतर लोग वही मेल आईडी इस्तेमाल भी करते हैं, तो यहाँ पे आपका आपकी मेल आईडी लिख देनी है। तो ये तो थी हमारी बेसिक इन्फॉर्मेशन जो हम फिल कर चुके हैं। चलिए अब आते हैं अपनी प्रॉब्लम पर। प्रॉब्लम क्या है, हमको अपना क्रेडिट कार्ड लिंक करना है अपने अकाउंट के साथ। तो यहाँ पे इतने सारे स्लॉट दिए गए हैं, यहाँ पे क्रेडिट कार्ड का कोई भी स्लॉट नहीं है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमको हमारे सिग्नेचर कर देने हैं। फ्रेंड आपको यहाँ पे वही सिग्नेचर करने हैं जो कि आपके अकाउंट में लगे हुए हैं। ऐसा नहीं है कि आप कोई भी सिग्नेचर कर दो फिर बाद में कहो कि यार मेरा फॉर्म रिजेक्ट हो गया, पता नहीं क्या कारण रहा है। तो फ्रेंड आपको ऐसी गलती नहीं करनी है, आपको आपके रजिस्टर्ड सिग्नेचर ही यहाँ पे करने हैं। उसके बाद फ्रेंड चलिए हम लोग यहाँ पे अपना पेज पलट देते हैं। पेज पलटने के बाद यहाँ पे देखिए अब ऊपर की ओर ही ऑप्शन आ रहा होगा क्या, लिंक ऑफ क्रेडिट कार्ड। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा लिंक ऑफ क्रेडिट कार्ड। तो यहाँ पे लिखा हुआ है I wish to link my credit card to saving account credit card number. यहाँ पे आपको यहाँ पे saving bank account credit card number आपको यहाँ पे फिल कर देना है। सीधी सी बात है, यहाँ पे आपको नंबर फिल करने के बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो पूरी तरीके से यहाँ पे रिक्वेस्टेड हो चुकी है। चलिए अब यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, signature of the customer as per bank records. यहाँ पे आपको सिग्नेचर कर देने हैं, वही सिग्नेचर करने हैं जो कि आपके खाते में लगे हुए हैं। मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, आपको इसमें मिस्टेक बिल्कुल भी नहीं करनी है, क्योंकि हमेशा जो बैंक एम्प्लॉय होते हैं वो आपके सिग्नेचर ही पकड़ते हैं कि भाई ये आप ही हो, कहीं ऐसा तो नहीं कोई और इसमें कलाकारी करवा रहा हो। तो इसलिए फ्रेंड आपको आपके सही सही सिग्नेचर करने हैं जो कि आपके खाते में लगे हुए हैं। यहाँ पर सिंपल है, मैं आपको वही सिग्नेचर आपके कर देने हैं। नीचे की ओर आते हैं क्या, declaration by branch official. Friend ये पोर्शन आपको नहीं फिल करना है, ये पोर्शन केवल और केवल बैंक एम्प्लॉय के लिए है और वही फिल करके आपको देगा। यहाँ पर सिंपल वे में अब फॉर्म आपका पूरी तरीके से फिल हो चुका है। चलिए अब बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट के, आपके डॉक्यूमेंट कौन-कौन से लगने वाले हैं। तो फ्रेंड डॉक्यूमेंट में आपको आपके पासबुक की फोटोकॉपी लगा देनी है, एक आधार कार्ड की फोटोकॉपी लगा देनी है और सिंपल वे में तीनों को अटैच करके इस फॉर्म के साथ आपको सबमिट कर देना है, आपको आपके बैंक एम्प्लॉय को दे देनी है। फ्रेंड उसके बाद आपका जो क्रेडिट कार्ड है वो लिंक हो जाएगा आपके icici bank account के साथ। तो मैं आशा करता हूं कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much.